Hello everyone, PreetBiology YouTube channel पर आप सभी का स्वागत है। आज की वीडियो में हम लोग स्टडी करेंगे anatomy of cotyledons and monocotyledons plant. ठीक है, इसका एक सब टॉपिक है dicotyledons root and monocotyledons root. इन दोनों का आज हम लोग डिफरेंस पढ़ेंगे। ये क्लास 11th का चैप्टर नंबर 6 है, anatomy of flowering plants. ठीक है, शुरू करते हैं आज का chapter. For a better understanding of tissue organisation of roots, stem and leaves, it is convenient to study the transverse section of the mature zone of these organs. ठीक है, ये क्या है, रूट, स्टेम और लीव्स क्या है, ये ऑर्गन है, प्लांट के ऑर्गन्स हैं। ठीक है, अगर इनको अच्छे से, इनका जो Tissue है, रूट, स्टेम और लीव्स का जो Tissue का जो ऑर्गेनाइजेशन है, अगर इसको अच्छे से स्टडी करना है तो हम लोगों को क्या स्टडी करना होगा अच्छे समझने के लिए, इन ऑर्गन्स के ट्रांसवर्स सेक्शन को। ठीक है, किसके, रूट, स्टेम और लीव्स के ट्रांसवर्स सेक्शन को जब हम कट करके देखेंगे तो हमें समझ में आएगा कि इनके टिश्यूज़ का कैसे ऑर्गेनाइजेशन है। ठीक है, शुरू करते हैं डाई डाइकोटिलिडॉन्स रूट के बारे में। देखिए यहाँ पे जो अभी हम लोग फिगर आगे देखेंगे सनफ्लावर रूट का, ठीक है, उससे हम लोग डाइकोटिलिडॉन्स रूट के बारे में जानेंगे कि कैसा है। तो इसमें क्या है, सनफ्लावर रूट का हम लोग टी एस ट्रांसवर्स सेक्शन को हम लोग एक चीज़ क्या कहते हैं, टी एस हम लोग आगे फिगर में देखेंगे। ठीक है, the internal tissue organisation is as follows. कैसा होता है इसका डाइकॉट रूट का, देखिए जो सबसे बाहरी जो लेयर होती है डाइकॉट रूट में उसको बोलते हैं ईपीब्लेमा बोलते हैं। ठीक है, many of the cells of epiblema protrude in the form of unicellular root hairs. बहुत सारी ईपीब्लेमा की जो सेल्स होती हैं वो क्या होती है, बाहर की तरफ बढ़ जाती हैं। ठीक है, एक ही सेल रहेंगी और वो क्या बनाएंगी, रूट हेयर बनाएंगी। ठीक है, उसके बाद अंदर की जो लेयर होती है ईपी ब्लेमा के अंदर में जो लेयर होती है, सबसे बाहर तो ईपीब्लेमा हो गई, उसके अंदर कॉर्टेक्स पाया जाता है और कॉर्टेक्स के पास सेवरल लेयर्स होती हैं, किसकी, थिन वॉल Parenchyma सेल्स होती हैं। ठीक है, और उनमें क्या होता है, इंटरसेलुलर स्पेस होता है। जैसे कि आप यहाँ पे डाइकॉट रूट का एक फिगर देख सकते हैं, इसमें आपने देखा कि देखिए एपिडर्मिस की ही कुछ सेल्स क्या हो गई हैं, ऐसे बाहर निकल गई हैं और रूट हेयर का फॉर्मेशन कर रही हैं। ठीक है, और उसके बाद क्या कह रहा है कि जो आ, इसके अंदर की जो लेयर है उसको क्या बोलते हैं, कॉर्टेक्स बोलते हैं, ठीक है। और उसके अंदर की लेयर को क्या बोलते हैं, सीक्वेंस देख लीजिए। उसके अंदर की होगी इंडोडर्मिस और उसके बाद होगी पेरिसाइकल और उसके बाद होगा वैस्कुलर बंडल जो हो, कि हो गया आपका Xylem और फ्लोएम, और सबसे अंदर में आपको क्या देखने को मिलेगा, बीच में ये जो है पिथ का रीजन है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या कह रहा है कि जो इनर मोस्ट लेयर जो कॉर्टेक्स की होती है उसी को हम लोग इंडोडर्मिस बोलते हैं। और ये एक ही देखिए, ये जो पिंक वाले सर्कल में हम लोग देखेंगे तो ये किस कलर की दिख रही है, ये हमें पिंक कलर की दिख रही है और सिंगल लेयर है और यही क्या है, इंडोडर्मिस है। और इनका शेप कैसा है, बैरल शेप्ड है, ठीक है। इसमें कोई इंटरसेलुलर स्पेस नहीं है। देखिए कॉर्टेक्स में इस तरह के स्पेस दिख रहे हैं, यहाँ पे गैसियस एक्सचेंज होता है, आती हैं गैसेस, तो यहाँ पे देख रहे हैं आप। लेकिन इंडोडर्मिस में किसी भी तरह का आपको इंटरसेलुलर स्पेस देखने को नहीं मिल रहा है, ठीक है। उसके बाद क्या कह रहा है कि जो टेंजेंशियल एज वेल एज जो रेडियल वॉल है, ठीक है, किसकी, इंडोडर्मल सेल की, उनके पास क्या होती है, एक डिपोजिशन होता है वैक्सी मटेरियल, उसका नाम है सुबेरिन, ठीक है। अब ये सुबेरिन क्या होती है, वाटर से इम्परमे वाटर इम्परमेबल होती है, वाटर को आने नहीं देती हैं और ये एक कैस्पेरियन स्ट्रिप बनाती हैं। तो इंडोडर्मल सेल की जो वॉल है, टेंजेंशियल वॉल और रेडियल वॉल, ठीक है, उसमें क्या होता है, सुबेरिन मटेरियल प्रेजेंट होता है और वो कैस्पेरियन स्ट्रिप का फॉर्मेशन करती हैं जहाँ पे कि वाटर जो है वो पास नहीं कर पाता है, ठीक है। तो अगर टेन तो ये क्या हो गया, इंडोडर्मिस का जो रेडियल प्लेन हो गया और ये जो टेंजेंशियल प्लेन होगा इसमें सुबेरिन प्रेजेंट होगा जो कैस्पेरियन स्ट्रिप बनाता है। उसके बाद क्या कह रहा है कि next to the endodermis few layers of thick wall parenchymatous cell refer to as pericycle. अब पेरिसाइकल का भी अगर आप देखेंगे, देखिए इंडोस डर्मिस के अंदर में जो छोटे छोटे सेल दिख रहे हैं, लगभग तीन लेयर दिख रहे हैं, ये तीन लेयर क्या है, फ्यू लेयर्स की बात कर रहा है। तो ये पेरेन्काइमेटस सेल ये भी हैं और इनको हम लोग क्या कहते हैं, पेरिसाइकिल कहते हैं। Initiation of lateral roots and vascular cambium during the secondary growth take place in these cells, ठीक है। तो जो लेटरल रूट का फॉर्मेशन होगा, ठीक है, इनिशिएशन होगा और वैस्कुलर कैम्बियम का होगा, वो इन्हीं पेरिसाइकल्स के सेल से होगा जब सेकेंडरी ग्रोथ होगा तो, ठीक है। डाइकॉट रूट के बारे में हम लोग यहाँ पे पढ़ रहे हैं। उसके बाद जो इसकी खास बात है वो ये है कि the pith is small और इनकॉन्स्पिकस, ठीक है। जो पिथ है इसका देखिए छोटा सा है और अगर आप इसको माइक्रोस्कोप के अंडर देखेंगे तो वो आप जल्दी ऑब्जर्व नहीं कर पाएंगे कि हाँ यहाँ पर पिथ है, ठीक है, तो वो इतना क्लियर नहीं दिखता है, छोटा सा होता है। ये डाइकॉट रूट की बात है, जबकि मोनोकॉट में आपको पिथ जो होता है मोनोकॉट रूट में वो लार्ज दिखता है। यहीं पे मैंने डिफरेंस बता दिया आपको। The parenchymatous cell which lie between the xylem and phloem are called conjunctive tissue. अब Xylem और फ्लोएम के बीच में, ठीक है, ये क्या है, Xylem है और ये क्या है, फ्लोएम है। अब इनके बीच में जो Tissue प्रेजेंट होता है उसको कंजक्टिव Tissue बोलते हैं। There are usually two to four xylem phloem patches. अगर हम लोग देखें तो Xylem और फ्लोएम के कितने पैचेस है, वन टू थ्री फोर पैचेस होते हैं। और बाद में चल के कैम्बियम रिंग का डेवलपमेंट होता है Xylem और फ्लोएम के बीच में, ठीक है। तो ये जो कैम्बियम रिंग है ये डाइकॉट रूट में ही आपको देखने को मिलेगा। उसके बाद क्या कह रहा है, all tissues on the inner side of the endodermis such as pericycle, vascular bundle and pith constitute the stele. अब आपको ये जानना है कि जो stele होता है वो क्या होता है, stele में ये तीनों चीज़ें होती हैं, इंडोडर्मिस के अंदर ही तीनों चीज़ें हैं। इंडोडर्मिस के अंदर पेरिसाइकल है, पेरिसाइल के पेरिसाइकल के अंदर आपको Xylem और फ्लोएम जिसे हम लोग वैस्कुलर बंडल बोलते हैं, और बीच में छोटा सा पिथ दिखता है, ये तीनों मिलाकर ही stele होता है, ठीक है। तो इतना हम लोगों ने पढ़ा जो है किसके बारे में, डाइकॉट रूट के बारे में। इसमें खास बात ये थी कि इसका पिथ स्मॉल होता है और इसका जो वैस्कुलर बंडल होता है Xylem और फ्लोएम वो कुछ ही होते हैं, ठीक है, चार होते हैं लगभग ऐसे करके, ठीक है। और उसके बाद अब आते हैं हम लोग मोनोकॉट रूट के बारे में, ठीक है। यहाँ पे देखिए अभी सेकेंडरी ग्रोथ नहीं हुई है डाइकॉट में, इसीलिए यहाँ पे लिखा है डाइकॉट रूट, फिगर में लिखा है ना डाइकॉट रूट प्राइमरी लिखा है, वहां पे कैम्बियम कहाँ दिख रहा है उस फिगर में। अब आते हैं मोनोकॉट रूट के बारे में, ठीक है। मोनोकॉट में भी क्या कह रहा है, इसकी सारी एनाटॉमी जो है एपिडर्मिस से लेकर और कॉर्टेक्स से लेकर इंडोडर्मिस से लेकर पेरिसाइकल से लेकर और वैस्कुलर बंडल पिथ, ठीक है, ये तो सिमिलर ही होते हैं। अब इसमें कंपेयर करने वाली क्या बात है, क्या अलग होता है, इसमें अलग ये होता है, सीधे सीधे में मैं बता देती हूँ कि आप देख रहे होंगे कि इनका जो Xylem है जो रेड कलर में आपको दिख रहा है, ये इनकी संख्या डाइकॉट रूट से ज़्यादा है। तो मोनोकॉट रूट में क्या होंगे, ये मोर देन सिक्स होंगे, छः से ज़्यादा होंगे Xylem, और जब छः से ज़्यादा Xylem होते हैं तो उसको पॉलीआर्क Xylem भी बोलते हैं, ठीक है। तो इसमें जो वैस्कुलर बंडल की जो संख्या होगी वो ज़्यादा होगी।
ठीक है। और इसका पिथ भी जो होगा वो लार्ज होगा, वेल डेवलप्ड होगा। मोनोकॉट में पिथ का जो पोर्शन होता है वो लार्ज होता है और अच्छे से उसका डेवलपमेंट हुआ रहता है। और सबसे बड़ी बात आपको ये याद रखनी है कि Monocot Root में किसी भी तरह का कोई भी सेकेंडरी ग्रोथ नहीं होता है, ठीक है। ये चीज़ आपको अच्छे से याद रखनी है। तो ये था ओवरऑल डाइकॉट Monocot Root के डिफरेंस को लेकर। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे डाइकॉट स्टेम और मोनोकॉट स्टेम में क्या फ़र्क है, ठीक है। आप मेरे टेलीग्राम ग्रुप को ज़रूर ज्वाइन करें जिसका नाम है PreetBiology। अगर आपको चैनल, चैनल ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। इस वीडियो को पूरा देखने का आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Bye bye.